ओम नमस्य बाई, नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे चनल भक्ती ग्यानमे दोस्तों, आज मैं आपको सोले सौंबार ब्रत की कथा सुना रहा हूँ सोले सौंबार का ब्रत व्यक्ती की हर मनुकामना पूरी करता है जो भी भक्त सच्चे मन से भागवान सिर्जी की पूजा करता है सौंबार के ब्रत करता है या सोले सौंबार के ब्रत करता है जो भी भक्त जिस कामना से सोले सौंबार का ब्रत करता है भागवान सिर्जी उस मनो कामना को सिग्र ही पूरा करते हैं और अपना आसिवाद हमेशा उस भक्त पर बनाए रखते हैं इसलिए सभी भक्तों को सच्चे हिर्दय के साथ में भागवान सिर्जी की पूजा जरूर करने चाहिए और भागवान सिर्जी के मंत्रों का जाप करना चाहिए जो भी व्यक्ती मनसा वाचा कर्मना सहित भक्ती पूरवक सोले सौंबार का ब्रत एवं पूजन इत्यादी विदिवत करता हैं तो वे इस लोक में समस्त सुकों को भूख कर अंत में सिर्फ धाम को प्राप्त होता हैं तो आप सभी भक्त जन एगवा प्रेम से जुरूर बोले बोले सुछन कर वगवाने की जाएं प्रिया वक्तों आएए कथा को सुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली वारा हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो अच्छी लगें तो वीडियो को लाइक करें और सेयर करें हे बोले नात जो भी वक्त आपकी इस कथा को सुन रहे हैं कह रहे हैं और हूंकार भर रहे हैं आप सभी वक्तों के कष्टों को दूर करना उनकी सभी मनुकामना पूरी करना और उनके समझत पापों को नश्ट करके अपने चैनलों में इस्तान देना आए भक्त जनो अब करने के च्छा करके एक समय श्री भूतनात महादेव जी माता पर्वती के साथ पतारें वहाँ वे भिरमड करते करतें वेदार्व देशामतरगत अमरावती नाम की अतिव रमनीक नगरी में पहुंचें अमरावती नगरी अमरपुरी के सरदश्य शब प्रिकार के सुखों से परपूर्ण थी उसमें वहां के माराजा का बनाया हुआ अतिरमणीक सिवजी का मंदर बना हुआ था उसमें भागवान संकर भागवती पारवती के साथ निवास करने लगे एक समय माता परवती प्राण पती को प्रिशन देख करके मनों विनोत करने के इच्छा से बोली हे माराज आज तो हम तुम दोनों चौसर खिलेंगे सेव जी ने प्राण प्रिया की बात को मान लिया और चौसर खिलने लगे उसी समय उसे स्थान पर मंदर का पुजारी ब्रामण मंदर में पूजा करने को आया माता जी ने ब्रामण से प्रिश्न किया यहीं पुजारी जी बताओ कि इस वाजी में दोनों में किसकी जीत होगी ब्रामण बिना विचारे ही सीक्र बोल उठा कि महादेजी की जीत होगी थोड़ी दिर में वाजी समाफ हो गई और पारवती जी की बिजय हुई अव तो पारवती जी ब्रामण को जूट बोलने के अपराद के कारण स्राप देने को उधत हुई तब महादेजी ने पारवती जी को बहुत समझाया प्रंत उन्होंने ब्रामण को कोड़ी होने का स्राप दे दिया कुछ समय वाद पारवती जी के स्राप वस पुजारी के सरीर में कोड़ पैदा हो गया इस तरह पुजारी अनेक प्रकार से दुखी रहने लगा इस तरह के कश्ट भोगते हुए जब बहुत दिन हो गए तो देव लोग की अपसराएं सिवजी की पूजा करने उसी मंदर में पदा रहें और पुजारी के कश्ट को देख बड़े दया भाव से उससे रोगी होने के कारण पूछने लगें पुजारी ने निसंग कोश सब बातें उन से कह दी वे अपसराएं बोलें हे पुजारी अब तुम अधिक दुखी मत हो ना भगवान सिवजी तुमारे कश्ट को दूर कर देंगी तुम सब ब्रतों में स्रेष्ट सोले सौंबार का ब्रत भक्ती भाव से करों तब पुजारी अपसराओं से हाथ जोड़कर बिनम्र भाव से सोले सौंबार ब्रत की विदी पूछने लगां अपसराएं बोली कि जिस दिन सौंबार हूं उस दिन भक्ती के साथ ब्रत करें स्वच्च वस्त्र पेने आदा सेर गेहूं का आटालें उसके तीर अंगे बना और घी, गुड, गदीप, नैवेद, पंगी, फल, बेल, पत्र, जनेव का जोड़ां चंदन, अक्षत, पुस्प, आदी के द्वारां प्रतोस काल में भागवान संकर का बिदी से पूजन करें तत्पष्यात अंगाउं में से एक सिवजी को अरपन करें बागी दो सिवजी पवित्र गेहों के आटे की बाटी बनाएं, ततानुसार घी और गुड मिलाकर चूर्म बनाएं, और सिवजी का भू लगाकर उपस्तित भक्तों में बाटें, पीछे आप कुटों में प्रसा दिलें, तो भागवान सिवजी की किरपा से उसके मनुरत पूर्ण हो जाते हैं ऐसा केकर अपसराएं, स्वर्ग को चली गई, ब्रामण ने यथा विदी सोले सौंबार ब्रत किया, तता बागवान सिवजी की किरपा से रोग मुक्त होकर आनन से रहने लगा, कोई दिन बाद जब फिर सिवजी और पार्वती जी उस मंदर में पता रहीं, तब ब्रामण क अति प्रिसन होकर ब्रामण से ब्रत की विदी पूचकर ब्रत करने को त्यार हुई, ब्रत करने के वाद उनकी मनोकावना पूर्ण हुई, तता उनके रूटे पुत्र स्वामी, कार्त के स्वेम माता के आग्याकारी पुत्र हुई, परंतु कार्त के जी को अपने विचार प सोले सौंबार ब्रत की कथा उनको सुनाई स्वामी कार्थ के जी बोलेगी इस ब्रत को मैं भी करूंगा क्योंकि मेरा प्रियमित्र ब्रामर दुखी दिल से परदेश गया है हमें उससे मिलने की बहुत इच्छा है कार्थ के जी ने भी इस ब्रत को किया और उनका प्रियमित्र मिल गया, मित्र ने इस आकस्मिक मिलन का वेद कार्थ के जी से पूचा, तो वे बोले है मित्र हमने तुमारे मिलन की इच्छा से सोले सौंबर का ब्रत किया था, अब तो ब्रामण मित्र को भी अपने विवा की बड़ी इच्छा हुई कार्द केजी से ब्रत की विदी पूची और यथा विदी ब्रत किया ब्रत की प्रवाव से जब वह किसी कारवस बिदिस गया तो वहां की राजा की लड़की का स्वेंबर था राजा ने प्रण किया था कि जिस राज कुमार की गले में सब प्रिकार स्रंगेता हरतनी माला डालेगी मैं उसी के साथ प्यारी पुत्री का विवा कर दूँगा सिव जी की कृपा से ब्रामबर भी सुएमबर देखने के इच्छा से राज सवा में एक और बैठ गया नियस समय परहत नहीं आई और उसने जैमाला उस ब्रामबर के गले में डाल दी राजा की प्रितिक्या के अनुसार बड़ी दूमदाम से कन्या का विवा उस ब्रामबर के साथ कर दिया और ब्रामबर को बहुत सा धन और सम्मान देकर संटुष्ट किया ब्रामण सुंदर राज कन्या पाकर सुख से जीवन व्यतीत करने लगा एदन राज कन्या ने अपने पती से प्रिश्न किया हे प्राणनात आपने ऐसा कौन सा भारी पुन किया जिसके प्रवाव से हतिनी ने साब राज कमारों को छोड़ कर आपको बरन किया ब्रामण बुला हे प्राण प्रिये मैंने अपने मित्र कार्थ केजी के कथा नुसार सोले सुम्मार का ब्रत किया था जिसके प्रवाग से मुझे तुम जैसी रूपवान लक्ष्मी की प्राप्ती हुई ब्रत की मैमा को सुनकर राजकर्ण्या को बड़ा आशर हुआ और वैवी पुत्र की कामना करके ब्रत करने लगी सिर्जी की दया से उसके गर्व से एक अति सुन्दर सुसील धरमात्मा और बिद्वान पुत्र उत्पन हुआ माता पिता दोनों ओसो देव पुत्र को पाकर अति प्रिसन हुए और उसका लालन पालन भली प्रिकार से करने लगी जब पुत्र समझदार हुआ तो एदन अपनी माता से प्रिश्न किया कि मा तूने कौन सा तब किया है जो मेरे जैसा पुत्र तेरे गर्व से उत्पन माता ने पुत्र का प्रवल मनुरत जानके अपने किये हुए 16 सम्भार की ब्रत को विदी सहित पुत्र के सम्मक प्रिकट किया पुत्र ने ऐसे सरल ब्रत को जो सब तरह के मनुरतों को पूंड करने वाला है सुना तो वैवी इस ब्रत को राज अधकार पाने के च्छा से सम्मबार को यथाविदी ब्रत करने लगा उसे समय एक देश के ब्रत राजा के दूतों ने आकर उसको एक राजकन्या के लिए वरन किया राजा ने अपनी पुत्री का विवा ऐसे सर्व गुण संपन ब्रामण युवक के साथ करके बड़ा सुक प्राप्त किया ब्रत राजा के दिवंगत हो जाने पर यही ब्रामण बाला गद्दी पर विठाया गया क्योंकि दिवंगत भूप के कोई पुत्र नहीं था राजी का अधिकारी होकर भी वह रामण ब्र पूत्र अपने 16 सुमबार के ब्रत को करता रहा जब 17 सुमबार आया तो विपर पूत्र ने अपनी प्रितमा से सब पुजन सwiąमगृ लेकर सिवाले में चलने के लिए कहा परंतु प्रितमा ने उसकी आग्या की परवा नहीं की दास दासियों द्वारा सब सामिक्रिया से वाले विजबा दें और आप नहीं आई जब राजा ने सिवजी का पूजन समाप्त किया तब एक आकास वाणी राजा के प्रति हुई राजा ने सुना है राजा अपनी इ सबासदों को बुला कर पूछने लगा कि हे मंत्रियों मुझे आज सिर्जी की वविश्वानी हुई है कि राजा तु अपने इस रानी को निकाल दे नहीं तो ये तेरा सर्व नास कर देगी मंत्री आदे सब बड़े विश्मे और दुख में डूब गए क्योंकि जिस कन्या के साथ राज मिला है राजा उसी को निकालने का जाल रस्ता है ये कैसे हो सकेगा अंत में राजा ने उसे अपने यहां से निकाल दिया रानी दुखी हिर्दय भागे को कोशती हुई नगर के बाहर चली गई बिना पदत राण फटे वस्त्र पहने भूख से दुखी धीरे धी मैं ब्रद हूँ भाव नहीं जानती हूँ ऐसी वात बुढिया के सुन रानी ने बुढिया के सर से सूत की गठ्री उतार अपने सिर पर रखी थोड़ी देर बाद आधी आई और बुढिया का सूत पोटली के सहित उड़ गया बिचारी बुढिया पस्ताती रह गई और रा रानी एक तेली के घर गई तो तेली के सम्मट के सिवजी के प्रकोप के कारण चटक गई ऐसी दसा देख तेली ने रानी को अपने घर से निकाल दिया इस प्रकार रानी अत्यंद दुख पाती हुई सर्ता के टट पर गई तो सर्ता का समझत जल सूप गया तत पशाद रान के सरदश्य जल असंग्च कीडों से युक्त होकर गंदा हो गया। रानी ने भागे पर दोसा रोपन करते हुए उस जल को पान करके पेड की सीतल चाया में बिस्त्राम करना चाहा। वै रानी जिस पेड के नीचे जाती उस पेड के पत्ते ततकाल ही गड़ जाते। बन सरोबर के जल की ऐसी दसा देखकर गव चराते गवालों ने अपने गुसाईंजी से जो उस जंगल में इस्तित मंदर के पुजारी थी कहीं गुसाईंजी के आदे सनुसार गवाले रानी को पकड़ कर गुसाईंजी के पास ले गई रानी के मुक की कांती और सरीर की सोबा देख गुसाईं जान गई कि ये अवश ही कोई बिदी की गती की मारी कुलीन अवला है ऐसा सोच पुजारी जिनने रानी के प्रति कहा कि पुत्री मैं तुमको पुत्री के समान रखूँगा तुम मेरे आस्रम में ही रहो मैं तुमको किसी प्रकार का कष्ट नहीं होने गुसाइं के ऐसे बचन सुन रानी को धिरज हुआ और आराम से रहने लगी आस्रम में रानी जो भुजन बनाती उसमें कीड़े पड़ जाते जल बर के लाती उसमें कीड़े पड़ जाते अब तो गुसाइं जी भी दुखी हुए और रानी से बोले कि है बेटी तेरे पर कौ उसे देवता का कोप हैं जिससे तेरी ऐसी दसा हैं पुजारी जी की बात सुन रानी ने सिवजी की पूजा करने ना जाने की कता कह सुनाई तो पुजारी सिवजी माराज की अनेक प्रकार से इस्तुति करते हुए रानी के प्रति बोले की पुत्री तुम सम्मनुरतों के पू और सब्त्रे में सोंबार को पूजन के प्रवाब से राजा के हिर्दय में विचार उत्पन हुआ कि राणी को गए बहुत समय व्यतित हो गया ना जाने कहां कहां भठकती होगी ढूरना चाहिए यह सोच उसने राणी को तलास करने चारों दिसाओं में दूत भेजे वे तलास करते हुए पुजारी के आस्रम में राणी को पाकर पुजारी से राणी को मांने लगे परंतु पुजारी ने उनसे मना कर दिया तो दूत चुक्चाप लोटे और आकर माराज के सम्मुक राणी का पता वतलाने लगे राणी का पता पाकर राजा स्वयम पुजारी के आस्र होया है इसलिए मैं इसे लेने आया हूँ आप इसे मेरे साथ चलने की आग्या दे दी जिए गुसाएं जी ने राजा के बचन को सत्य समझ का राणी को राजा के साथ जाने की आग्या दे दी गुसाएं जी की आग्या पाकर राणी प्रसन होकर राजा के महल में आई नगर में अनेग प्रिकार के बाजे बजने लगे नगर वासियों ने नगर को तोरणवावंदर वानों से विविद विदी से सजाया घर-घर में मंगल गान होने लगे पंडितों ने विद्वाद वेद मंत्रों का उच्छारण करके लापान किया इस प्रकार राणी ने अपने अपनी राजदानी में प्रिविश किया, माराज ने अनेक तरह से ब्रामणों को दान आदे दे कर संटुष्ट किया, याज़कों को धन दान दिया, नगरी में इस्तान इस्तान पर सदा व्रत खुलवाए गई, जहां भूकों को खाने को मिलता इस प्रकार से राजा सिर्जी का कृपा पात्र हो, राजदानी में रानी के साथ अनेक तरह के सुकों का भूग करते हुए, संबार ब्रत करने लगा और विद्वत से पूजन करते हुए, इस लोक में अनेक अनेक सुकों को भूगने के पश्याद सिर्फुरी को पधारें, ऐसे ही जो मनुष्य, मन्सा, वाचा, कर्वना, द्वारा, भक्ती साथ सुम्मार का ब्रत वा पूजन विद्वत करता है, वह इस लोक में समझत सुकों को भूग कर अन्तमे सिर्फुरी को प्राप्त करता है, ये ब्रत सब मनुरतों को पूर्ण करने वाला है, बुलुसित सं कर भगवाने की जये